गुड इवनिंग स्टुडेंट्स, माइसेल्फ जतिन बंसल, टूड़े वी विल डिसकस मोशन एंड फोर्स चैप्टर, जर्नल साइंस दा एक बहुत ही इंपोर्टेंट चैप्टर हैगा, मोशन एंड फोर्स, एटीटी सैकेंड एक्जाम जेरा अपने पंजाबदा होना हैगा, उस दे विच साइंस बहुत इंपोर्टेंट पार्ट हैगा, क्योंकि मोस्ट आफ स्टुडेंट्स आर्ट्स फिल्ड तो बिलॉंग होन करके, ओना नू साइंस नहीं आन दी हैगी, ता मोस्ट आफ जे स्टुडेंट्स अच्छे तरिक्के ना पिरपेर करला नीटीटी दे स्टुडेंट्स था थोड़ा रैंक ले आन गे, ता अपा थियोरी पार्ट भी कर दे हुन्या, ते नाल नाल आपा 200 प्लस MCQ भी कर दे हर एक चैप्टर दे मोस्ट इंपोर्टेंट, ता इस तो पहला अपना लाइट चैप्टर कमप्लीट हैगा, साउंड वाला चैप्टर भी कमप्लीट हैगा, ऑट उसदे MCQ विच्चब चाले हमके, 100 MCQ होई सीगे, दोसो दी सीरीस सीगी, ओर डॉन वरी मैं द्वार तो स्टार्ट करूँगा साउंड चैप्टर भी, ओते हंडर कोश्चन आंगे वेरी सून ठीक है ते उस वाँ विटामीन्स वाला चैप्टर कंपलीट है का तुसी जर्नल साइंस प्लेलिस्ट भी जाके जर्नल साइंस भाय जतिन सर्थ तुसी यो सर्च देख सकते हो देजिए वीडियोज थोड़ली बहुत इंपोर्टन टॉपिक ह बाकी हर एक एक एक्जाम ने टॉपिक होंदा है साइंस क्योंकि अपने पंजाब दे जड़े एक्जाम होंदे ने ओना विचे तुसी कोई भी चाहे तुसी पीएस सी बोड़ दा एक्जाम दे रहे हो चाहे तुसी पीएस टेट दा दे रहे हो चाहे तुसी अपना पीएस करना पहोगा ही पहोगा सबतों पहला पारफ्व मोशन एंड फोर्स दी थी ठी पॉइंट करांगे उस तो बाद आप इ absolument म Sn, सबतों पहला पारफ्व करत कर दे पार्ट बन चाल रहे है ताप ठी अपर थी, मğांड ाइन पॉर्स इस्दिर दो तिन चक्र इंकलूड हो जिनके motion include हो जुगा force and laws of motion ने दो chapter नो combine करके chapter ही बनाया होया, okay? साब तो पहला काइनमेटिक्स दी आप पा definition पर देया है, एक study है kinematics, so की की दी study है? It is the branch of mechanics dealing with the study of the motion of particles, साब तो पहला kinematics की है, एक study है गया motion of the particles, वी जिरे particles ने, ओहों move कर रहे हैं, ओना दी study की बोल देया, kinematics, without taking into account the forces and energies involved, but इस दे विचे आपा गाल नहीं कर दे, जेड़ी चीज move हो रही है, उस दे पेछे energy की लग रही है, जा उस दे पेछे force की लग रही है, without अपनी force से energy आपा involvement नहीं कर दे, ता movement हो रही है, पार्टिकल दी, उस दी study नो आपा की बोल देया, kinematics बोल देया, okay, ता notes बनाई चल लिए अपने नाल-नाल, क्योंकि notes बनाई बहुत जरूरी ने dear, तो नू अगे reason देविचे बहुत काम मानगे notes, ता हार एक गल नू ते आणनाल समझो, जे कोई गल नहीं समझा रही है, ता प्लीज मैंनू comment section देविचे जरूर दास देओ, okay, next, rest, देखो एक चीज, rest देविचे कदो हुंदी है, केंदा definition पड़ोते है ना, आप पार्टिकल तुसी ओ थे object भी कह सकता हूँ, ठीक है, ता पार्टिकल इस सेद टू बी at rest, if its position relative to the surrounding does not change, ते आन रख्यो, जेडी भी एक rest दी हुंदी है, basically, एक position दे, एक surroundings दे, with respect ही हुंदा है, सब कुछ, okay, ता केंदा एक पार्टिकल है, बिल्कुर rest दे हैगा, okay, if its position, जे कर ओधी position relative to this surrounding does not change, और change नहीं हो री, with respect to time, उस दी position चेंज नहीं हो री, ता इस ना पकिका मागे, एक पार्टिका rest दे है, for example, आप बुक लाइंग ओन दी that's why आप अपा कैदे है, बुक की है, एक rest position दे है, okay, ता होप करदा था उन्हों डेफिनेशन समझागी होगी, बहुत ही असान है, लिख ले हो जरूर, क्योंकि ना दियर पंजाबी दे माटीरिल बनाना बहुत डिफिकल्ट हुंदा हैगा, क्योंकि most of जरे बुक सुंदिया आता होप कर था उन्हों समझा जुगी, ठीक है, next, motion की कह रहते हैं, आना देखो, particle is said to be in motion, if its position relative to the surroundings changes with respect to time, मतलब motion की हैगा, एक कहना, motion, if its position, जरी position है की है, relative to the surrounding, surrounding with respect to change हो रही है, okay, मतलब मन के चलो, एक round आपा surrounding ला दिया, मतलब object हैगा, इदा सारे के तो एक particular होगी, हुने object मूव कर रहे है, आप इस गाला मूव कर रहे हैं, surroundings ना चेंज हो रही है, तो इस ना आल कह देना है, भी object हैगा, कि इस देविच है, motion दे विच हैगा, तो होप कर था हुन्हें, अपनी मतलब समझा आगी होगी, for example, train moving on rails, train चाला रही है, तो इस गाला जे तुसी बाहरवाल देखोंगे ना, तो तुसी देखोंगे भी अपनी surrounding change हो जा रही है, तो इस गाला, आप मोशन दे विच हैगा, that's why, change हो रहे है surrounding, ना, नहीद ता फिर अपनी motion ना हुन दे ता आपनी surrounding change ना हुन दी फिर, ठीक नोगी स्राउंडिंग चेंज हो रही है इस दा मतलब साफ साफ है भी आपा मोशन देवेचे हुनने हां ओके हुना वस्ता पर देखा आपा टाइपस ऑफ मोशन भी मोशन देखा की टाइपस नहीं तो एकना इन आवर एवरी डे लाइफ वी कम अक्रॉस वेरियस टाइपस ऑफ मोशन तो हुनने डेली लाइफ देवेचा कोछ ना कुछ मोशन दे रहनी है लाइक दी मोशन फस दो हनो फानल पारा वेतिव ए वीन्ट ऑफ हवा मूव कर रही है एक्सेक्तर तो लुष लुशन केण वी इलासिफेश्थाइड लमोशन लिए्शन देखा कि ता है रेंडम शन्ह oscillatory or vibratory motion, ता यहना definition आपते आना पड़े हुंदा की है, ता random motion देखो, in this type of motion, the particles move randomly, यहना एवली type दे विच्छ, जिरे particles ने randomly move कर देने, they do not move along definite path, ना कोई वी एक particular path नहीं हुंदा, वो जिद्धर मर्जी नू मूव करी जान, ता उसनों आपा की बोल दने है, random motion बोल दने है, फोर एक्जांपल की है, the motion of dust particles, ता उनुब जिरे dust particles ने, वो एक particular direction चनी हुंदे है, वो various directions हुंदेने, ता जिद्धर मर्जी मूव कर जन, ता इस करके है, की अपनी random motion दे विच हुंदेने, dust particles, ओके, ता होब कर दा, ता उनुँ सारा कुछ समझ आ रहे है, ता students बहुत request कर साइंस दे वीडियोस पाओ, की टीदी दे स्टूडेंस बहुत दिमांड कर दे हुंदेने, ते उस तो बाज रहे है, अपने रैगूलर स्टूरेंट ने, वी साइंस दे नोट्स बहुत चाहिं दे सिगे, ता स्वाए मैं साइंस भी स्टार्ट करती वी ता जो बच्च्यान वीडियोस मिल दिया रहे हैं, ओके, नेक्स्ट, ट्रांसलेशनल मोशन, ता इस दी डैफिनिशन केते हैं, ना देखो, इन दिस टाइप अफ मोशन, एवरी पार्टिकल आफ दी बाडी है, इस दे मतलब किया, जरी बाडी जा रही है, एक पर्टिकुलर डिरेक्शन दे ता जिरा ट्रांसलेशनल मोशन है, एह अपना स्ट्रेट लाइन दे, विद रस्पेक्ट मतलब सिद्धा आप एक जगाते जा रहे हैं, जा एलोंग दी कर्वड पाथ मतलब जिमें सर्कुलर पाथ हुंदा उस तरिक के नालवी आप जा सकते हैं, ओके, ता नेक्स्ट डेफ वी मुवी einen स्टेट लाइन, देन दिस मोशन इन्सकाल राक्टि ल्निएर मोशन बोल थे अपने इसनू, ओर्केशंब लों जिरी ट्रें बिल्कुल सिद्धी जा रहिया रही है, ट्रेक्स require चोटे एसनू आप कहई बोला, एके, ता नेक्स देखो, नेक्सट कर रहे हैं तो उसने आपकर वी लीनियर मोशन कमा गे फॉर इंग्जम्पल दी पाथ ओफा बाल हिट बाया बैस्मैन फॉर आशिक्सल तो जो मझा कोई बैस्मैन सिक्सल लगानता है गा तो फॉल पाथ फोलो कर दिया है बॉल जेडी वी पाथ फोलो करोगी ओ पाथ केड़ा ह पाथ होंदा है ता इनू कर्वी लीनियर मोशन कमा गे ता इंग्जम्पला जुगी वीजेट पाथ फोलो वीज पाथ होफ़ा बॉल हिट बाया बैसमेंट फॉर अशिक्सर विए किसप्सल अपने है गया कर्वी लीनियर मोशन दी एक्जम्पल है ओके टैमेडेफिनेशन एक्जाम देविच ड्रेक्टास के उग्जामपल ड्रेक टास के लृँद आ किसे सदेने नोर्स से ने शाना पाइजा रहा हुँ्छ गज़़ो रहा हुँ रिच्फि के का रहे कर ऽेख अपनें तीर that प्र्रेंध शेर खरनी मेमेंच करनी है ठीक है ना ता अपना बस एह हुंदा है भी किससे आपा जिनना के बैनिफेट कर सकी है उनना जरूर करांगे ओके next rotational motion rotational motion की है गा ते आनल देखो if the particle of the body revolve in a circle about the same axis same axis ते circle ते same axis ते कुम रही है कोई चीज ओके ता उस motion नो आपा की बोलांगे rotational motion कमा गे उसनों आपा ता इदी example ना समझा जोगी rotation of earth on its axis ता जेदो नो पता होवे अर्थ है जेडी अपनी अपनी move कर दी है ठीक है नहीं गल ता अर्थ मूव कर दी है कि अपनी west to east वाल नो motion कमा गे आपके ता उस्तो बाद एक example कह रहा थी पुली यूजड इन ड्राइंग वाटर ता जेड़े खू हूं देने ना खू अपने हूं देने उस्तो बाद औरे जेक पूली लगगी हूं दिया औरे अपने रसी इस तरीके ना पाई हूं दी है ता अपना जेड़ा पू यूजड एन ड्राइंग वाटर एक इस दी example हागी है रोतेशनल मोशन दी इक example हागी है, ओके, next, oscillatory or vibratory motion तो और वाइबरेटरी मोशन की होंता है basically to and fro motion to and fro motion जरा मतलब एक प्लेस पहला इदर नो गया फिर वापस इदर आया फिर फिर हो रहा गया this motion is called to and fro motion about a fixed point is called oscillatory or vibratory motion तो इस उना पा की बोल दिया oscillatory motion बोल दिया और vibratory motion बोल दिया for example की है गा when the string of the guitar is plucked it forms an oscillatory motion तो उना गिटार जेडी हों दिया उस दिये strings आपा प्लक कर देया तो अपने उस position ते हो अपडाउन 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 होई जान दिया तो इस उना आपा vibratory motion कमागे the motion of pendulum of clock तो जरा clock दा pendulum होंदा हो fix point दे अपना लेफ्ट राइड अपना कुमी जान दा होंदा है तो भी की हैगा एक oscillatory motion हैगा तो इस दिया एक्जम्पल आस्क कर लंदा होंदा है तो कल्ली कल्ली आपने नोर्स दे विच नोट जरूर कर दे रहो हो तो बहुत असान लेंग्वेज दे विच मैं नोट समना आ रहे हैं तो दे लही ता पली जादा तो जादा वीडियो शेयर कर दिया करो डियर ना तो मैं तोड़े लिए बैनिफेट कर रहे हैं तो प्लीज मेरा भी बैनिफेट होना थेना ना वी चैनल दी ग्रोथ होनी चाहिएं दी है तो प्लीज जादा तो जादा स्टूडेंट्स नो शेयर वीडियो जरूर कर दो ओके नेक्स्ट यूनिफॉर्म मोशन ता यूनिफॉर्म मोशन की हुंदा है एन अब्जेक्ट दैट इस मूविं इन स्पैसिफिक डिरेक्शन एटा कॉंस्टेंट स्पीड जेकर आपा इक स्पीड तो जा रहे हैं और मुछैज स्पीड रहे हैं तो उस्नों आप की घो उनिफॉर्म मोशन भोलंगे तो रहुत है टॉब वह ट यूनिफॉर्म मोशन एक्सारा चुक लाइब पर इक प्लेशल में डर average को एटा रहे हैं है तो तो उसनों आपा यूनिफॉर्म मोशन क खरक हरेешь Simmons के न rights विन्एवें और स्मॉंज सामझ आगर क्रें यहां कोसे क्यूंकि में स्केलर कौनिस यह है जिन्हार देविच सीरफ मैगनीट्यूर कर दैप आपा मैगनीट्यूड दी अलकर एखी करन है अपह ड्रेक्षिंदी गाल नहीं घर दियू Ultra सिर्फ magnitude होंदा है scalar quantity दे विच एग्जांपल नोते आना समझो physical quantities that can be defined using magnitude only सिर्फ एना दीक value होंदा है magnitude होंदा है but कोई direction नहीं होंदी are known as scalar quantity हुन एक्जांप जे रहा question आना बहुत important वासे ही आना which of the falling is the scalar quantity which of the falling is not a scalar quantity जा which of the falling is a vector quantity इस तरीक के the question most confusing आन दे होंदेने तब आपा थोड़े याद कर लो भी स्केलर quantity केडियां है गियाने ओके तापना जिमें सिंपल आपके टाइम स्पीड डिस्टेंस तुछी के स्केलर quantity है गियाने उस तो आप एक temperature है गा okay time है एरिया मास वाल्यूम तरह सारा कुछ की है हुंदेने basically इह स्केलर quantity होंदियाने इना दी के value होंदिया बर direction नहीं होंदियागी फोर एक्जामपल जे को तुस्कों ताइम किनना है तापका मांगे साध्य साथ तो होगे टाइम बद्रेक्शन के ड्रेक्शन थोड़ी दसांगे ना कली value है एक okay ता वॉल्यूम की है इनर्जी चेप्टर याद के लो बाकि टेंप्रेचर है का okay उस तो बाद मास हुंदा एक ठीक है एरिया वॉल्यूम हुंदा है ता इस तरिके इन तो याद रहा साथ डेंस्टी भी आपना की एक basically scalar quantity है ठीक है तो नेक्स्ट है का अपना वेक्टर क्वांटी इस वेक्टर क् बोल दियां वेक्टर क्वांटी इस बोल दियां ता डेफिनेशन तो नोमा दास देना फीजिकल क्वांटी आट कैन बी इदिफाइंड ओनली इफ बहुत इट्स मैगनिटुड एंड ड्रेक्शन आर स्पैसिफाइड मतलों फीजिकल क्वांटी इस ने जिननों स्केलाइड डिस्पेस हीमाट इस अपनी वेक्टर क्वांटी इस वेक्टर क्वांटी ही इस अपनी डिस्प्लेसमेंट ओख mix Fortune पहुत अब देज़ प्रविश्छ ना वश्चन है इंपल्स मुमेंटम ओके फोर्स आपा सारी इस चैप्टर देविच करांगे कलि कली कॉण्टी आप फिसिकल कौण्टी ज़े बहुर रहा है ना दी गाल ही अगए होने हैं फोर्स वहले चैप्टर देच आप सारगों मुमे पाइब यूटी दशना पहने तेना दी नाल ना डिरेक्शन वी दशना मझें फॉर्स न्यूटन ने जुन्ट हों दिया तब केना किनी फोर्स लग रहा है फाइब न्यूटन कीसे डिरेक्शन जाग रहे हैं इस नी पोगी न भी अब अपर वर्ड फोर्स लाई है जा डाउन an object is called as distance the distance के simple अपगाल करिए अपक एक प्लेस तो तुझे प्लेस जा रहे है actual path जरा भी अपना रस्ता है गा पर इस तरी के ना कोई रस्ता फोलो किता आप एक जगह ते पहुंच गे आप एवले point ते पहुंच गया initial point सी का ते अपना final point है ठीक है ता जरा path follow हो रहे है यह सारा की हैगा इक distance है ठीक है ना the length of actual path actual path traveled by an object is called distance तो इस उना पाद distance बोल दे है तो distance के scalar quantity है तो में दस सीता distance इक scalar quantity है मतलब इस दा magnitude होंदा है बट इस दी direction नहीं होंदी है कि it can never be zero or negative जैपा देखो दो कदम भी चल लेता चल लियाता है गाना कोई distance एक फूट दो फूट पांच फूट कुछ ता distance cover किता होगा ना अपने दो जैपा दो कदम भी अग्गे चल ले हैंगे ठीक है ता एक अधे भी zero जा अधे डिक्टीव नहीं हो सब्सक्राइब क्योंगी तो सिर्फ की अपना positive value होईगी होईगी ऐसा एची यून्ट की है अधे अधे बिल्कुल पाथ dependent है वी केड़े रस्ते तुसी गए हैं ता पूरा पाथ सोदा distance कोड़ा अपने डिस्टेंस देफिनेशन वी कवर हो जन्दी है ठीक है next नेक्स्ट है अपना displacement जब दिस्प्लेस्मेंट जब दिस्प्लेस्मेंट की एक अधा इट इस दी डारक्ट स्टेट लाइन connected the initial and the final position of a body in motion in a given time interval ता बेसिकली के अपना देखो आज एक डाग्रम बना है देखो इनीशल पॉइंट आपा फाइनल पॉइंट पहुंचेगी आज एडा पाथ है इसनुद आपा बोल दे दिस्टेंस बोल देयां बर्जे इनीशल पॉइंट तो आपने फाइनल पॉइंट दे सिद्धी लाइन ड्रॉ कर दी इस देविचे एनु की बोल दे आप एनु डिस्प्लेस्मेंट बोल दे बिल्कुल लाइन धिया है इनिशल पॉइंट तो आंके रखे आपने दिस्प्लेस्मेंट हुंधिये ठीक है तो डेफिनेशन बिल्कुल नाम ठीकियर होगे भी नहीं खार दे कर थेसा अपने रस्ता बनाया थीक नहीं रसता है सीका बोर अपा सिद्धा इस पॉइंट तो और हो एगा तो मतलब तो कोई भी पात होती डिपेंड देहेगा लग नहीं कर दी है ठीक है तो इस तो बाद इधी ऐसे यूंट की है गया है मीटर सेम डिस्टेंस मेंट मेंटर है इस दी भी मेंटर है तो डिस्प्लेस्मेंट कैन भी पॉजिटिव जीरो और नेक्टिव ते कोश्चन आजन्दा हो और नेक्टिव पॉजिश्चन आगैं पाइस पॉजिशन तो आप इस पोजीशन ते आ सिद्ध़ और पाई पाइस पोजिशनर आगे ताप यह लो है जानिता नंगर नेक्टीव मालग गणLouis मेरे मुवाइल फोन नंबर ते जरूर मेसेज कर दे करो 978 0023237 ता बहुत ही लिस्ट कोस्ट दे होते बहुत ही काट कोस्ट दे होते मैं थो नूँ लाइफ सेशन पतवारी दे वीडियो अवेलिबल करके दूँगा ठीक है थैंक्स यू एवरीवन फॉर वाचिंग मैं वीडियो